मेरे बहुत ही प्यारे वद्यारतियों मैं दिदार सिंग एसेस मास्टर सरकारी सिनियर स्कैंडरी समार्ट स्कूल डडविंडी जिला कपूर्थ लातो हाँ आज जिसी लेके आए हां जमात दस्मीन दे इतिहास पाग दे विच पाठ नमबर छे बंदा सिंग बहादर अते सिख मिसला इस पाठ दे विच महत्रपूर्ण टॉपिक ने जड़े उना बार्याज जिसी विचार करांगे वो महत्रपूर्ण टॉपिक होनगे बंदा सिंग बहादर दियां लड़ाईयां फ्रक्षियर दियां सिखा वरुद कारवाईयां अते तीसरा टॉपिक साड़ा होएगा बंदा सिंग बहादर दा आंत इस तो पहला कैसी बंदा सिंग बहादर दियां लड़ाईयां बारे गाल करिये आओ एक चात मार दे हां बंदा सिंग बहादर दे जीवन बारे प्यारे विजारतियों बंदा सिंग बहादर दा जनम जम्मुक श्मीर दे शहर जोरी विखे होया बच्पन तों ही उसनों कोड सवारी अते तीर अंदाजी दा बहुत शौंक सी उना दे बच्पन वेच एक अजीब कटना कटी जिस दा जिकर आपां पहले अध्याई वेच का रही चुके हां कि कि म उने शिकार करंदरान उनन दा एक तीर एक गर्बवती हिर्नी नू लग गया सी उस दी अते उस हिर्नी दे दो चोटे चोटे बच्यां दी उस दियां अखां सामने मौत हो गई सी इस कटना ने उसता जीवन ही बदल देता सी ओ वेरागी बन गया अते गुदावरी नदी दे नारे अपना आश्रम बना के रहन लाग पया इसी समय दुरान ही उना दी मुलाकात शिरी गुरु गोबिन सिंग जी नाल होई गुरु जी ने उना विच हिमत पर ही अते अपना सिख बना लेया अते उसनू गुर्बक्स सिंग दा नाम दिता पर बाद विच बंदा भादर नाम नार प्रसेद्ध होई उस समय मुगल सरकार दा राज सी बंदा सिंग ने जदों गुरु गोबिन सिंग जी तों मुगलां देखीते अत्या चारां दियां कहानियां सुनियां ता उसने उसे समय ही मुगलां दा नाश करन लई गुरु जी नू वचन दिता गुरु जी ने वी उसनू सिंग दा राज नितिक आगू बना दिता कि सारी सिंग नू उस दा साथ देन लई हुकम नामें जारी किते बन्दा सिंग बहादर ने अपने सिक सैन का नाल दिलीतों पंजाब वल ओंदेयां सोनिपत कैथल समाना अते कुडा आम दे नाल कपूरी सडोरा मुखलिस्पुर अते सरहंदियां लडाईयां विच वजीर खां वर के कई जालम शाशकां दा अंत करके महत्त पूरन जित्ता हासल कीतियां इना महत्त पूर्ण सिथाना ते सिखा ने अपना अधिकार कर लेया अते इना दा राजपर बांदवी अपने सिखा नू सौंप दित्ता पहादर शा दी सिखा वरुद कारवाई प्यारे बच्चो जदो मुगल समराट पहादर शा नू पता लगा के सिखा ने पंजाब दे मुगल हाकवाण नू वक्त पा दिता है ता उसने अपना सारा त्यान पंजाब वाल दिता उसने दिल्ली अते आवद दे सुबेदारा अते मुरादाबाद अते इलहाबाद दे नाजमा अते फाउसदारा नू हुकम किता के ओ अपनियां से नावा सहथ पंजाब वाल नू कूच करन आओ हुन करते हां एक एक लड़ाई बारे जिकर सवत पहला सी पढ़ांगे अमीनाबाद दे लड़ाई बहादर्शा ने फिरोज खां मैवाती अते महाबत खां दे अधीन सिखा उरुद एक विशाल सैना पेजी बिनोज सिंग अते राम सिंग ने चब्बी एक तूबर स्तारासो दासीसवी नू अमीनाबाद विखे वैरी दा समना कीता उनाने महाबत खां नू पिछे पज्यन लई मज़़ूर कार दिता पर अंतनू वैरी दी बहुती गिंती होन कारण सिखा नू खार दा मू देखना पया जिऊंदे अते मरे होए सिखा दा बहुत अपमान कीता गया उना दिया लाशा नू जर्नेली सटक दे कंडे ते लटका दिता गया बहादर शावल्लों फिरोज खां मैवाती नू सरहेंद दी फौजदारी सौंबुई गई सड़ा दी लडाई जदो बंदा सिंग बहादर नू सिखा दी हार दी खबर मिली ता उसने अपने सैन का समेथ दुश्मन ते चड़ाई कार दिती उस समय मुगलांदी विशाल सैना सड़ा विखे डेरा लाई बैठी सी 4 दिसंबर 1710 इस्वीनू जियों ही व्यारीदी सैना सही डेरीदी पाल विच निकली ता सिखा ने वो सुते तावा बोल देता सिखा ने बहुत वीरता नाल युद कीता उनाने दुश्मन दा सा बहुत सारा निकसान कीता पर शामनू बहुत बढ़ी गेंती विच शाही फाउज वेरीदी सैना नाल जा रड़ी इसते सिखा ने लड़ाई विचे शाड़ के लोग आड़ दे के लिए विच शरन ले लई लोग आड़ दा युद उस समय तक बहादर शावी उथे पहुँच चुका सी उसने खुद बंदा सिंग बहादर दे खलाफ कारवाई करन दा फैसला कीता उसने सिखा दी ताकत दा अंदाजा लोण लई वजीर मुएन खानू किलेवल वदन दा हुकम दिता पर बादशादे हुकम दी उलंगणा करदे हुए 10 दिसंबर 1710 इस्वी नू लोग आड़ दे किले ते हमला करदेता उस दी नकल करदेयां दूसरे मुगल सर्दाराने वी किले उत्ते तावा बोल देता सिखा ने व्यारीदा डट के मकाबला कीता दुनों पास्यां तों वड़ी संख्या विच सैनक मारे गए पर किले अंदर सिख सैनका नू खान पीन दा समान दी अन्होंद कारण मुश्कलां दा सामना करना प्या इसलिए उना वल्लों लड़ना असंभव हो गया एक गलाब ना दे सिख ने बंदा सिंग बहादर वर की शाग पालई बंदा सिंग ता सैनका नाल बहार निकल गया और उबंदा बहादर वाली था ते जा बैठा उथों बंदा सिंग बहादर नाहन दियां पहाडियां वल चलिया गया 11 दिसंबर 1710 इस्वी नूँ स्वेरे मुनायम खाने फिर केले उत्ते तावा बोल लिया छीती ही मुगला ने केले उत्ते जित प्रापत कर लई गुलाब सिंग नूँ कतल कार दिता गया बंदा सिंग बहादर दे नासे जानते उनानू बहुत दुख होया बहादर शा ने बंदा सिंग बहादर दा पिछा करन लई हमीद खान दे कमान हेट अपनी फौज पेजी बहादर शा सड़ा बडावली रूपड कुश्यारपुर अते कला नौर आद हुन्दा होया लहौर जा पुजा पहाड़ी लाक्यां विच बंदा सिंग बहादर दियां सरगर्मिया पहाड़ा विच जाके बंदा सिंग बहादर ने सिखा दे नाम हुकम नामे पेजे के ओ उसनू आके मिल सकन थोड़े ही समय विच कीर्थपुर विखे एक वड़ी गेंती विच सिख इकठे हो गए सब तों पहलना बंदा सिंग बहादर ने गुरु गोबें सिंग जी दे प्राणे वैरी बिलास पुर दे हाकम राजा पीम चांद नो एक परवाना पेजया बंदा सिंग बहादर ने उसनू उस दी इन मनन लई केहा उस दे ना करन थे बंदा सिंग बहादर ने बिलास पुर थे हमला कार देता कमसान दा युद होया पीम चांद दे तेरा सो सैनक मारे गए अते सिखां दे वड़ी जित होई बंदा सिंग बहादर दी इस जित नाल बाकी दे पहाडी राजे डर गए कईया ने बंदा सिंग बहादर नो नजराना देना मन लया मंडी दे राजा सिद सैन ने इन मन के ऐलान किता कि वो सिख गुरुआं दा उन्हे आई है मंडी तों बंदा सिंग बहादर कुलू वल वद्या उत्थों दे हाकम लाल सिंग ने किसे चाल नाल उसनू कैद कर लिया पर शेती ही बंदा सिंग बहादर उस दी कैद विच्चों निकलन विच सफल हो गया कुलू तों बंदा सिंग बहादर चंबा रियासत वल वद्या उत्थों दे राजे उदे सिंग ने उस दा दिलों सतकार कीता उसने अपने प्रवार विच्चों एक लड़की दा व्यावी उसनाल कार दिता साल सतारा सो ग्यारा इस्वी दे अंत विच बंदा सिंग बहादर दे कार एक पुत्तर ने जनम लेया उस दा नाम अजे सिंग रख्या गया बहरामपुर दी लडाई जदों बंदा सिंग बहादर रायपुर अते बहरामपुर दे पहाडा मिचों मैदानी लाक्यां उत्ते हमला कार ले निकलया ता जमूदे फौजदार बायजीद खां खेसगी ने उस उत्ते हमला कार दिता चार जून 1711 इसवी नूं बहरामपुर दे नेडे लडाई होई इस लडाई विच बाज सिंग अते फते सिंग ने अपनी बहादरी दे जोर दखाए सिटे वजों सिखा नूं जित प्रापत होई बहरामपुर दी जित्तों मगरों बंदा सिंग बहादर ने रायपूर बहरामपूर कलान और अते बिटाडा उते हमला किता अते उना सथाना नूं अपने कबचे वेच कर लिया पर ये जित्त चेस थाई साबत ना होईया बंदा सिंग नूं मड़ पहादर वेच शर्ण लेनी पई बंदा सिंग बहादर दा मोड़ ताकत फड़ना 18 फरवरी 1712 इसवी नूं लहौर विखे ही मुगल समराट बहादर शादी मौत हो गई उसदी था थे उसदा पुत्तर जहांदार गदी थे बैठया पर नाल ही उसनूं गदी तों उतारके उसदी था फ्रक्षिर नूं पार्त दा समराट बना दिता गया इस वस्था दा लाव उठाके 1712 इसवी विच बंदा सिंग बहादर ने सड़ोरा अते लोगड उत्ते मुड कवजा कर लिया उसने लोगड केले दी मुरमत दवारा करवाई अते उसनूं खालसी दी राजता ने बना लिया उसने फिर तों मलतान तों जलंदर तक समेत लहोर अते जहलमतों अंबाडा तक दे इलाकेयां उते हमले कीते उसने अमरत सारविके वसाखी वाल दिन मेले विच हिसा लिया अते वड़ा दरबार भी प्रक्षिर दियां सिखा वरुद कारवाईयां बादशाव अनुप उप्रंत प्रक्षिर ने कश्मीर दे सुबेदार अबद समद खानों हुकम किता के सिखा वरुद सक्त कारवाई करे समद खान ने लहौर दे सुबेदार अमी खान नो दिली बलाके उस दी था थे अबदल्ट मद खान नो ही लहौर दा सुबेदार नजुक्त किता बंदा सिंग बहादर नो कुछलन ले आपदल्समाद खाने अक्तूबर 1713 इसी विच सड़ा अते लोहगाड के ले उते जित प्रापत कर ले गुर्दास नंगल दा युद 1715 इसी विच बंदा सिंग बहादर ने पहाड़ी तों उत्तर के कलानोर अते बटाला होते फिर तों आपना अधिकार कर लिया शेती ही आपदल्समाद खान दी अगवाई विच मुगला ने एक उशाल सैना एक अठी कीती अते बंदा सिंग बहादर वुरुद चड़ाई कीती उस समय बंदा सिंग बहादर कोट मिर्जा जान विखे सी मुगल सैना अचानक ही सिखा उते टुट के पैगई सिखा ने उना दा बहुत बहादरी ना टकरा कीता पर सेख गुरुदास नंगलवल पिच्छे नू खट गए उते उनाने दुनी चंदी हवेली वेच चरन लेई दुश्मननू दूर रखन लेई सिखा ने हवेली द्वाले खाई पोट लेई पतिवस वेच पाणी पार देता अपरेल सतारा सो पंदना इसवी नू मुगल सैना ने उस हवेली नू केरा पालेया सिखा ने उनना दा बहुत बहादरी नाल टाकरा किता उनना ने मुगलादी फाईदा पारी नकसान किता अच्ठ महिन्या तको केरा बंदी चल दी रही सिखा को पोजन समगरी खत्म हो गई कई दिना तक को काप ते कोड़या अते पश्मदा चारा खाकी ही गुजारा कर दे रहे बिनोद सिंग हवेली चड के जाना चौंदा सी पर बंदा सिंग बहादर मरदे दम तक लड़ना चौंदा सी अन्तनू बिनोज सिंग अते उस्दे साथी ओ गड़ी छड़ गए सिटे वज़ों सिखा दी ताकत कड़ गई इसे हलात विच उनानू होर लड़ना संबव हो गया इसे लई 7 दिसंबर 1715 इसमी नू हमलावर हवेली उते कबजा करन विच सफल हो गए बंदा सिंग बहादर अते उस्दे 200 साथिया नू कैद कर ले बंदा सिंग बहादर दा अन्त गुर्दास नंगल तों कैदी बनाके बंदा सिंग बहादर नू लहोर ले अन्ता गया उस्ते सारे साथियां दे सिरांते तोपियां पुआ के बजारां विच उनां दा जिलूस कड़े आ गया कोजे देन मगरों जकरिया खान दी देख रेखेट बंदा सिंग बहादर अते हुजे साथियां नू दिल्ली पे जिया गया 27 फरवरी 176 इस्वी नू दिल्ली पहुंचन ते सिखांदा फिर जिलूस कड़े आ जो पांजुमाराच 176 इस्वी नू सिख कैदियां दे कतल दा कम शुरू हो गया हर रोज 100 सिख कैदी कतल कीते जान दे कतल करनतों पहला हर सिख नू इसलाम कबूल करन ले कहा जान दा सी कोई भी सिख अपने तर्मतों ना डोलया अन्तनू एक हफ़ते वेच ही सारे सिख कैदियां दा कतल कर देता गया बंदा सिंग बहादर अति हुदे 26 साथियां नू एक महिना बाद कतल किता गया मुगल करमचारी बंदा सिंग बहादर दे खजाने बारे जानना चाहुदे सन जदों बंदा सिंग बहादर ने खचानने दा कोई भी अता पता ना दिता ता उन्नी जूम 1726 बंदा सिंग बहादर अते वजे साथियां दा दूसरी बार दिल्ली विच जलूस कड़े आ गया उननों इसलाम कबूल करन लई केहा गया पारो टस्तों मासना हुए बंदा सिंग बहादर नो अपने पुतर अजे सिंग दा कतल करन लई केहा गया पारो ना मन्या उस दे पितर दा देल काड़ के बंदा सिंग बहादर दे मुँच पाया गया पारो फिर भी अडोल रहा फिर उस जिया आखां कड़ियां गईयां उजे हाथ पैर वड़ दिते गई पर ओ डोल रहा बंदा सिंग बहादर दे सरीर दे टुकड़े टुकड़े किते गई पर उस शांत चित बादशा ने अपने साहां दी अहूती दे दिती आज दे स्विशिद नास बंदत को जी प्रिशन आओ अप उना बारे गाल करते हैं साथा पहला प्रिशन है श्री गुरु गुविन सिंग जी ने बंदा सिंग बहादर नों की नाम दिताज साथी आप्शन ने लश्मन दाज गुरुबक्स सिंग मती दाज जा मादो दाज विच्चों सही जवाब की है सही जवाब है गुरुबक्स सिंग असी दूसरा स्वाल देख दे हां दूसरा स्वाल है मुगल बादशा बहादर शा अजमेर तों पंजाब वाल कदों चल्या यह दिवेच्छ साथ यह चार आप्शन ने पहली है सताई जून सतारा सो दास इस दूसरा है ती जुलाई सतारा सो दास इस वी तीसरी ऑप्शन है साड़ी वी जून सतारा सो दास इस वी अते चौथी ऑप्शन है साड़ी पंदरा अगस्त सतारा सो दास इस वी आओ देख देहां कि मुगल बादशा बहादर शा अजमेर तों पंजाब वाल कदों चल्ले सं सही जवाब है सताई जून सतारा सो दास इसवी सड़ा तीसरा सवाल सड़ा दी लड़ाई कदों होई इद विच साधियां चार आप्शन ने पहली 14 दिसंबर सतारा सो दास इसवी दूसरा आप्शन है साधी 25 दिसंबर सतारा सो दास इसवी तीसरी आप्शन है साधी को चार दिसंबर सतारा सो दास इसवी अते चौती आप्शन साधी है 25 अक्तूबर सतारा सो दास इसवी आओ दिखिए कि इस तीसरी प्रशंदा सही जवाब की है किस अड़ा रादी लड़ाई 4 दिसंबर 1710 इसवीनों होई आओ दिख दे हाँ अगला चोथा स्वाल चोथा स्वाल है सड़ा मुसलिम वजीर मोहिन खाने 10 दिसंबर 1710 इसवीनों केस स्थान ते हमला कीता इससवाल दिया चार आप्षिन्स ने सबतों पहला है सरहंद दूसरा आप्षिन है साठी को सड़ा तीसरा आप्षिन साठी लोगाड़ चोथी आप्षिन है साठी को कला नौर आओ देखते हां कि इस दा इस चौथे प्रशन दा सही जवाब की है इस दा सही जवाब है लोगाड़ बच्चियों अमीद कर दे हां कि तुसी इना सारे स्वाला नो चंगी तरह अपने कापियां ते नोड कर रहे होंगे नाल दी नाल देखते हां अगला स्वाल सहड़ा पनिवा स्वाल है बंदा सिंग बहादर दे पुत्तरदा नाम की सी पहली आप्णी है साड़ी राम सिंग है दूसरी आप्णी है साड़ी को लाल सिंग तीसरी option है साधे कोल अजे सिंग और चौती option है साधे कोल उदे सिंग की तो हनु याद है कि बंदा सिंग बहादर दे पुत्तरदा नाम की सी आओ देख देहां इना दे विच्चों सही जवाब की है बंदा सिंग बहादर दे पुत्तरदा नाम अजे सिंग सी आओ बच्यों उन्ट देखते हैं अगला स्वाल नमबर छे छेवा स्वाल है साड़े कोल मुगल शाशिक बहादर शा दी मौत तों बाद राजगदी ते कौन बैठ या सी इस स्वाल दियां साड़े कोल चार आप्शन ने आओ देखते हैं पहला आप्शन है साड़े कोल जहादार दूसरा फुरक्षियर तीसरा है बाईजीद खान जहाँ चोथा है उस्मान खान आओ देखते हैं कि इस शेवे स्वाल दा जवाब सही जवाब की है कि मुगल शाषिक बहादर शादी मौत तोंबाद राज गदी ते जहादार आप्शन नमबर पहली जड़ी है उड़ा आप्शन जहादार गदी ते बैठ या सी इसी तरह ची देखते हैं अगला स्वाल साड़ा साड़ा सत्वा स्वाल है बंदा सिंग बहादर ने कला नौर अते बटाडा ते अपना अधिकार कदों कीता साड़ी पहली आप्शन है सतारा सो दास इसवी साड़ी दूसरी आप्शन है सतारा सो पंदरा इसवी साड़ी तीसरी आप्शन होईगी सतारा सो नौ इसवी जाँ फिर सतारा सो वी इसवी आओ देख देहां कि बंदा सिंग बहादर ने कला नौर अते बटाडा उते अधिकार करनों किता है यह स्वाल दा सही जवाब है सतारा सो पंद्रां इस्वी सदा अगला स्वाल स्वाल नमबर आठ बहुत इंपोर्टेंट स्वाल है मुगला द्वारा दुनी चंदी हवेली दी केरा बंदी किना समा चल दी रही यह अक्सर स्वाल जड़ा सानू फाइनल अगजाम दे विच आही जानदा है आओ देख दे हां कि एस प्रशन दे चार आप्षिन्स की ने साथे को और उना दे विच्छों सही जवाब की है पहली आप्षिन है एक महिन्ना दूसरी आप्षिन साथी है शे महिन्ने तीसरी option साड़ी 8 महिने हते चौती option है साड़ी 10 महिने आओ देखिए कि किरा बंदी जड़ी सी किन्ना समा चाल दी रही सही जवाब है 8 महिने आओ बच्चो अगला स्वाल देखते हैं स्वाल नमबर साड़ा 9 नौवा स्वाल है साड़ा कि गुर्दास नंगलतों बंदा बहादर नों कैद करके कित्ते लिया अंदा गया सी साड़ियां options ने दिल्ली दूसरी option है साड़ी सरहेंद तीसरी option सोनीपत चौती option है साड़ी लहौर आओ देख देहां एस स्वाल दा सही जवाब कि की है सही जवाब है लहौर पित्यों आज इस टोपिक दा आखरी स्वाल दस्वा नंबर स्वाल है बंदा सिंह बहादर दी मौत कदों होई जड़ी सियों हो उन्नी जून स्तारा सो सोड़ा इसी वेच प्यारी बच्चयों मैं अखीरते वेच बहुत तन्वाद करदा हां स्कूल सिख्यावपाग पंजाब दे जिनांदे इस उद्धम सद का मैथ हड़े रूपरू हया हां अते ए आस करदा हां के जहें उद्धम पार्ठ अते नौवी टॉपक लेके फिर मिलांगे तब तक देओ इजाज़त जैह हिंद्ध